हाँ जी दोस्तों, आज के इस लेसन में आप सब लोगों के लिए एक भगवान श्री कृष्ण जी की बहुत ही प्यारी धुन लेके आऊँ और इस धुन को मैंने खुद से थोड़ा बहुत इम्प्रोवाइजेशन किया है, यानी कि जो ओरिजिनल धुन है जगजीत सिंह जी ने गाई है ये इसको, और बट इसमें मैंने थोड़ा बहुत अपना वेरिएशन किया और उसी के अकॉर्डिंग मैं इसको गाऊंगा और इसी के अकॉर्डिंग बजाऊंगा। और उम्मीद करता हूँ आपको ये बजाना आ गया तो आप बड़ा इसमें मतलब कि अच्छा फील करेंगे, इसको बजाने के बाद आपको बहुत मज़ा आएगा। तो चलिए इसको सीखते हैं। मैं आपको प्रोफेशनल तरीके से बजाना सिखाऊंगा, जैसे जो बड़े बड़े प्रोफेशनल लोग स्टेज पे बजाते हैं आप इसी तरीके से बजा पाएंगे। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें पहले स्वरों को समझ लीजिए। इसमें आप थाट कल्याण बोल सकते हो, जैसे कि आपको पता है कल्याण थाट में माँ तीव्र का यूज़ होता है और बाकी सारे स्वर शुद्ध। शुरू करेंगे हम इसको नीचे वाले पास। इसको आप दो तरीके से बजा सकते हो, मैं आपको सिंपल तरीका भी बताऊंगा और प्लस प्रोफेशनल भी। पहले सिंपल तरीका देख लीजिए। इसको पहली लाइन को बजाएंगे कैसे। पहली लाइन के बोलना है श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी। आपको नोटेशन वीडियो में डिस्प्ले हो रहा है। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी। जो आ, सिंपल लोग बजाएंगे वो एक एक स्वर को बजाएंगे, जैसे श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, है ना, वो ऐसे बजाएंगे। बट जो प्रोफेशनल लोग वो पता क्या करेंगे, वो कोड लेके गाएंगे। ये कोड लेंगे पा सा गा का, श्री कृष्ण गोविंद, मतलब कि उन्होंने स्वर को ऐसे ऐसे नहीं बजाना, स्वर के ऊपर होल्ड लेके बजाना है। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, ठीक है। तो ये कोड लेके वो गाएंगे। पहला कोड लेंगे पासा गा, फिर दूसरा कोड लेंगे नीरे पा। दोबारा देखिए, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, ठीक है। हे then एक दफा और देख लीजिए, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, ठीक है। ये कोड लगाना लास्ट पे। Then हे नाथ नारायण वासुदेवा, ये प्रोफेशनल तरीका है, ऐसे खत्म करेंगे वो लोग दूसरी लाइन को। हे नाथ नारायण वासुदेवा, सिंपल कोड पे खत्म कर देंगे। एक दफा पूरा देखिए, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी हे नाथ नारायण वासुदेवा, सिंपल। तो अभी अंतरा पार्ट शुरू हो गया यहाँ से। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, कैसे? श्री कृष्ण गोविंद, यानी कि पा के ऊपर ही ठहराव, यानी कि छह बार अगर पा दबाओगे तो ये बनेगा श्री कृष्ण गोविंद। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, मुरारी पा पे आके रुकेगा। Then हे नाथ नारा, हे नाथ मा माधा, तीव्र माँ को लेके बजाना, हे नाथ, हे नाथ नारायण वासुदेवा, सिंपल। हे नाथ नारायण वासुदेवा, सिंपल। फिर वही श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। तो इस तरीके से आप इसको बजाना सीख सकते हैं। नोटेशन आपके सामने, उम्मीद करता हूँ मेरे बताने के तरीके से आप समझ पाए होंगे इसको बड़े अच्छे से। फिर भी कोई दिक्कत लगी कमेंट करिए, बाकी नोटेशन है, आप इसको देख के अच्छे से बजाना सीख सकते हैं। धन्यवाद।